सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला दोस्तों जिसके माध्यम से आप लोग घर बैठे ऑनलाइन यानी कि दोस्तों मोबाइल फ़ोन से ही दोस्तों Aadhar card mein mobile number को लिंक कर सकते हैं बेहद ही आसानी से। अब यहाँ पर हमने एक वीडियोस बना करके आप सभी के बीच, आप सभी को पता होगा दोस्तों, आज मैंने करीब दस दिन पहले मैंने एक वीडियोस बनाया हुआ था जिसमें आप सभी के काफ़ी ज़्यादा डिमांड आया है, बहुत सारा रिक्वेस्ट आया है कि उससे मतलब जो बहुत सारे लोगों को क्या हो रहा था कि वहाँ पर वेबसाइट में प्रॉब्लम हो रहा था और उनको अच्छी तरीके से समझ में नहीं आ रहा था। तो आज की इस वीडियो में अगर आप लोग वो वीडियो देखे हैं दोस्तों तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिएगा, उसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर इस वीडियो को आप देख लेते हैं दोस्तों शुरू से लेकर एंड तक, तो दोस्तों आपको Aadhar card mein mobile number जोड़ने से लेकर के आपको किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा मेथड ही बता दूंगा दोस्तों, ऐसा तरीका ही मैं बता दूंगा जिसके कारण से दोस्तों आप लोग तुरंत के तुरंत Aadhar card में दोस्तों आप लोग मोबाइल फ़ोन से ही दोस्तों घर बैठे ऑनलाइन अपडेट कर पाओगे। क्या तरीका है और किस तरीके से हमें करना होगा, आइए जानते हैं पूरा विस्तार से इस अपडेट को। लगातार बने रहे वीडियो में हमारे साथ और वीडियो को कर देना है लाइक और चैनल को हमारे लाल वाले बटन को दबा के कर देना है सब्सक्राइब दोस्तों, जिससे हमारा नया आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं कि आखिर हम किस तरीके से पता कर सकते हैं कि Aadhar card mein mobile number किस तरीके से लिंक कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं दोस्तों, अगर आप लोग कोई अपडेट चाहते हैं कि आपको मतलब अपडेट मिल जाए आपको हर एक चीज़ का, यानी कि टाइम टू टाइम आपको, तो मैंने एक टेलीग्राम चैनल बनाया हुआ है, उसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के बाद आपको क्या होगा कि जब भी मैं चैनल पर कोई वीडियो डालूंगा, कोई अपडेट डालूंगा, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और आप लोग कोई भी वीडियो देख पाइएगा सबसे पहले। तो जाइए फटाफट से उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आप ही का बेनिफिट होने वाला है। अब चलिए हम बताते हैं कि आखिर आपको कैसे जोड़ना है। तो यहाँ पर आपको सर्च करना होगा यू, ठीक है, यहाँ पर यू आई डी ए आई, सिर्फ आपको इतना लिख के सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके सामने वेबसाइट इस तरीके का निकल के आ जाता है, देख सकते हैं यू आई डी ए आई का ऑफिशियल वेबसाइट Aadhar card का। अब इस पर आने के बाद आपके सामने दोस्तों इस तरीके का पेज आ जाता है, इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर हम लोग किस तरीके से ऑनलाइन यानी कि घर बैठे Aadhar card mein mobile number link कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इधर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड आपको यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे इधर नीचे इधर आपको थोड़ा सा और इधर आना है एंड आने के बाद आप यहाँ पर जैसे नीचे आते हो, सॉरी मैंने ज़्यादा ऊपर आ गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सब, सबसे फर्स्ट में ही आपको एक ऑप्शन देने को मिल रहा होगा, देख सकते हैं यहाँ पर गेट आधार, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू आधार के लिए बोल रहा है, जिसमें आप लोग अपना मोबाइल फ़ोन का यानी कि आप mobile number update कर सकते हैं, ईमेल आईडी अपडेट कर सकते हैं और फ़ोटो वगैरह जो भी आप चाहें वो कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, लोकेशन यहाँ पर आपके सामने एक इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर आपको लोकेशन एनरोलमेंट केयर, आपको इस पर क्लिक करना होगा।
अब यहाँ में से बहुत सारे भाई बोलेंगे यार तुम क्या कह रहे हो, तो बिल्कुल ध्यान से देखते जाइए, आप लोग को बिल्कुल भी समझ में आएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है और यहाँ पर नीचे पिन कोड एंड आपको यहाँ पर, चलिए मैं अपने स्टेट को सिलेक्ट कर देता हूँ। जिस भी आप स्टेट से हैं उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे हम। आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना, जहाँ से भी हो, आप जिस स्टेट से भी देख रहे हो आप अपने स्टेट का सेलेक्ट कर लेना। एंड यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना विलेज का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर चलिए मैं विलेज को ही सेलेक्ट कर देता हूँ। एंड यहाँ पर आपके सामने एक कैप्चर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर कैप्चर वाला आपको ऑप्शन पर आप कैप्चर पर टिक लगा देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपके सामने एक देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो पेज आपको देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको जो ऐसा लिखा हुआ है सेम टू सेम आपको ये कैप्चर आपको यहाँ पर भर देना है इस पेज पे। अगर आपको लगे कि ये कैप्चर आप नहीं भर सकते, यानी कि आपको यह समझ में नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर आपके सामने एक रिफ्रेश गोला का बटन दिख रहा है, आपको इसको दबा देना है, ये चेंज हो जाएगा। आप जितनी बार चाहें उसे चेंज करके अलग आप ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए मैं फिलहाल इसे रहने देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं डालता हूँ कैप्चर को फटाफट से। जैसे हम सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं, सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका इंटरफेस कुछ इस तरीके का आ जाता है, जिसमें आप सभी को इस तरीके का पेज आपको मिल जाएगा और आपको यहाँ पर दिखा देगा कि आपका आधार सेंटर जो आपने अभी जो अपने स्टेट डाला है, जो आपने अपना जो मतलब जो जगह का नाम डाला है वो आपका यानी कि आधार सेंटर कहाँ कहाँ पर है आपके, यानी कि आपके गांव में, आपके मोहल्ले में, यानी आपके अथी में, शहर में, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपको दिखा देगा। अब आपको क्या करना होगा, आपको इन दस्तावेज को, जैसे कि आपको अपना Aadhar card और आपको क्या करना होगा, एक आपको Aadhar card का फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है। जैसे कि वो Aadhar card का फॉर्म आपको अपने नज़दीकी सी एस सी सेंटर से जा कर के निकाल लेना है। उसमें आपको अपना अपना सिग्नेचर और जिसमें आपका अपना सिग्नेचर होना चाहिए और उसमें उसका मुखिया का सिग्नेचर होगा और ठीक है, वो अपना मोहर मार के दे देगा। उसके बाद आपको ये सेंटर में जाना है, यानी कि आधार सेंटर में जा कर के आपको ये कागजात को जमा करना है और वहाँ पर जा कर के आप बेहद ही आसानी से mobile number को वहाँ से आप जोड़ सकते हैं। अब रहा दोस्तों ये ऑफलाइन, यानी कि दोस्तों यहाँ पर घर बैठे तो ये नहीं हुआ और मैंने आप सभी को बताया था कि घर बैठे आप कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक service India post payment bank ने चालू किया है, इसके माध्यम से आप लोग घर बैठे ऑनलाइन ही, यानी कि आप मोबाइल फ़ोन से ही मतलब घर बैठे आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और आपसे दोस्तों एक डाकिया आपके घर पे ही आएगा और आपके अपने Aadhar card में mobile number link करके चला जाएगा। तो उसके, उसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना दिया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, जाइए उस वीडियो को देख लीजिए और आप लोग घर बैठे। और मैं लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जो आधार सेंटर का जो, जो प्रोसेस जो है उसमें बताया हुआ हूँ जो नए वीडियो में, उसमें आ, क्या होता है, उसमें आपको काफ़ी समय लग सकता है, यानी कि आपको काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप लोग जल्द में चाहते हैं तो आप लोग अपना लोकेशन के हिसाब से अपने एरिया में जा करके जो भी आपका सिटी पड़ता है वहाँ पर जा करके अपना Aadhar card mobile number जोड़ सकते हैं। नहीं तो आपको उसका लिंक मैंने आपको दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाइए उस वीडियो को देखिए और फटाफट से वीडियो को देखने के बाद आप लोग घर बैठे ऑनलाइन ही अपने मोबाइल फ़ोन से अपडेट Aadhar card में mobile number कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, तो जय हिंद, वंदे मातरम।